का दिन भी है श्रिमती सोनिया गांधी जी कॉंग्रेस अध्यक्षा जी आज श्री राहूल गांधी और हजारों हजारों कॉंग्रेस के लोगों के साथ कंदे से कंधा मिला कर भारत जोडो यात्रा में शामिल हुई श्रिमती सोनिया गांधी का बल उनका विश्वास त्याग और तपस्या की उनकी भावना कॉंग्रेस और देश के लिए उनका संकल्प चिलचिलाती धूप में हजारों कारेकरताओं को जिस प्रकार से उन्होंने जोश भर दिया और दस किलो मीटर से लंबी यात्रा और शायद उससे भी बड़ी जिस प्रकार से हजारों लोग एक हजूम में और जनून में चले वो शायद नजारा अपने आप में अनूठा था और आप सब उसके चश्मदीद गवाँ हैं आज कल भारतिय जन्ता पार्टी बहुत बुखलाई है और आज की यात्रा से तो और ज़्यादा बुखला गई आज उन्होंने शिरी राहुल गांधी जी के स्टाफ पर पत्रकार मित्रों पर हमला किया ताकि आप नाराज होकर वापिस चले जाएं कभी वो पोस्टर फड़वाते हैं कभी वो फर्जी इश्टहार दिलवाते हैं कभी वो दीके शिव कुमार जी पर हर रोज एक नया जूटा मुकदमा दर्ज करवाते हैं कभी वो फ्रस्ट्रेट होकर इश्टहार को खबर बना कर छपुआते हैं और आज तो हद हो गई अब पत्रकारों पर भी हमला करवाते हैं पर वो जान लें वो जान लें कि ने शिरी राहूल गांधी जी और ने कॉंग्रेस के लाखो करोडो कारे करता सिविल सोसाइटी के कार को रोग सकते जो केवल एक चिन है एक कारे करता है ना वो किसी और कारे करता साथ ही को रोग सकते और मुझे विश्वास है कि आपने भी भाजप्पा का घिनोना चेहराज देख लिया होगा आज जिस विशे को लेकर हम सब आपके बीच में उपस्तित हैं वो करनाटक प्रांज से जुड़ी एक विशेश बात है हमारे अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के भाईयों के लिए S.C.S.T. के साथियों के लिए कॉंग्रेस की सरकार में हमने नागमोहन दास कमिशन का गठन किया जो हाई कोट के एक रिटायर जजज हैं बहुत जाने माने हैं और बहुत निश्पक्ष माने जाते हैं क्योंकि हमारे S.C.S.T. समाज के भाई बहन उनकी ये मांग थी के उनको संपूरण आरक्षन नहीं दिया जा रहा प्रियांग खड़गे जी उस समय सम्मंदित विभाग के मंत्री थे उस कमिशन ने हमारी सरकार जाने के बाद रिपोर्ट दी और उस नागमोंदास कमिशन ने स्पश शब्दों में कहा कि सेड्यूल ट्राइब रिजर्वेशन तीन पर्तिशत से बढ़ा कर साथ पर्तिशत कर दी जाए आज भी हमारे स्टी समाज के लोग संत महात्मा कई कई महीनों से धरने पर हैं पर बोमई सरकार के कान पर जू नहीं रेंग रही शिरी सिधारमया जी ने हमारे विधायकों ने हमारे साथियों ने बार बार सदन के पटल पर ये मांग उठाई पर कोई कुछ नहीं बोलता क्योंकि भाजप्पा SCST विरोधी है SC समाज के हमारे लोगों के लिए उसी कमिशन ने रिक्मेंडेशन दी कि उनका अरक्षन 15 परतीशत से बढ़ाकर 17 परतीशत कर दिया जाए आज हम सब की कॉंग्रेस पार्टी एक स्वर से ये मांग करती है वो मैं जी ये कमेटी कमेटी खेलना बंद कीजिए दो साल छे महीने के करीब से ये रिपोर्ट आपके पास पड़ी है सबा दो धाई साल में आपने ये रिपोर्ट लागू क्यों नहीं की अब जब चुनाव आ गया चार-पांच महीने चुनाव दूर है तो भारतिय जन्ता पार्टी को चुनावी खुजली शुरू हो गई है और वो अब मीटिंग मीटिंग खेल रहे हैं हमारी मांग है सीधी जस्टिस नागमोहन दास कमिशन रिपोर्ट हमारे सी एस्टि भाईयों के लिए लागू हो स्टि रिजर्वेशन तीन परतिशत से साथ परतिशत हो स्टि रिजर्वेशन पंदरा परतिशत से सत्रा परतिशत हो असेम्बली का सत्र बुलाकर इसे लागू करें और 15 दिन में मोदी जी इसे लागू करें नहीं तो ये साबित हो जाएगा कि वो SC और ST के लोगों की आँख में धूल जोकना चाहते हैं